हेलो बच्चों, जय हिंद। आज हम पढ़ेंगे बच्चों chlorination in haloarenes. Haloarenes में क्लोरिनेशन कैसे कराया जाता है। पहले तो हम बच्चों इसको देखेंगे क्लोरिनेशन होता क्या है, फिर हम देखेंगे हैलो एरेंस में क्लोरिनेशन कैसे होता है। सभी बच्चों को पता है कि हैलो एरेंस या क्लोरोबेंजीन जैसे एग्जाम्पल के रूप में बच्चों ये इनका मेन रिएक्शन जो होती है Electrophilic substitution reaction, और इलेक्ट्रोफाइल वहीं पर अटैक करते हैं जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बच्चों अधिक होती है। रिजोनेंस के कारण हमने आपको बताया था आर्थो और पैरा पोजीशन बच्चों एक्टिव होता है, इसलिए दो प्रोडक्ट बनाते हैं आर्थो और पैरा डायरेक्टिंग। तो सवाल उठता है कि इसमें मेजर प्रोडक्ट क्या है। पिछले चैप्टर में या पिछले लेक्चर में हमने आपको बताया था बच्चों Electrophilic substitution reaction किस प्रकार से होती है। जो बच्चे नहीं देखें उसको देख करके तब इस वीडियो को देखेगा बच्चों, तब आपके समझ में आएगा। चलिए ठीक है, तो यहाँ पर हम बच्चों आज हम पढ़ेंगे क्लोरिनेशन। तो क्लोरिनेशन का मतलब क्या होता है जरा इसको देखो बच्चों। जब हाइड्रोजन ऑफ बेंजीन रिंग बच्चों, बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग की हाइड्रोजन बच्चों रिप्लेस्ड कर दी जाती है, रिप्लेस्ड बाय क्लोरोनियम आयन बच्चों, chloronium ion, chloronium, chloronium ion, तो इसी को हम कहते हैं बच्चों क्लोरिनेशन। तो यहाँ पर जब बेंजीन रिंग की जो क्लोरोबेंजीन है बच्चों उसकी हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया जाता है क्लोरोनियम आयन द्वारा, तो उसी को कहते हैं बच्चों क्लोरिनेशन। तो जरा चेक करना, जैसे मान लेते हैं बच्चों हमने एक आपका जो कोर्स में है, जो आपके सब्जेक्ट में है बच्चों, ये क्लोरोबेंजीन है। अब यहाँ पर भी बच्चों कार्बन है, यहाँ पर भी कार्बन हाइड्रोजन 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 है। तो क्लोरिनेशन में यहाँ आर्थो पोजीशन है बच्चों, ये भी आर्थो पोजीशन है और ये पैरा और ये मेटा है। तो यहाँ पर जब क्लोरोनियम आयन आएगा बच्चों तो ये आर्थो पोजीशन पर आएगा या तो पैरा पोजीशन पर। तो दो डिजायर प्रोडक्ट बनने वाले हैं, एक तो आपका Cl है बच्चों, यहाँ पर क्लोरोनियम आयन आ गया, और दूसरा आपका बनता है बच्चों इस प्रकार से Cl था, यहाँ पर क्लोरीन आ गया और H plus को बाहर फेंकता है। तो ये आपका बना बच्चों आर्थो पोजीशन वाला और ये बना पैरा पोजीशन वाला। और हमने पिछले वीडियो में बताया था बच्चों यही आपका क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट होगा बच्चों। मेजर प्रोडक्ट क्यों? क्योंकि सिमेट्रिकल है, हिंड्रेंस भी कम है, और ये अनसिमेट्रिकल है बच्चों, इसकी सिमेट्री कम है और हिंडर्ड ज़्यादा है इसमें, मतलब क्राउडनेस बच्चों यहाँ पर नज़दीक ग्रुप होने के कारण ज़्यादा है, यहाँ पर सिमेट्रिकल है। सवाल ये उठता है कि आखिर ये और ये क्यों, ये तो मेजर ये माइनर में बनेगा बच्चों, तो आखिर ऐसे क्यों हुआ, ठीक है। तो इसके लिए बच्चों पहले तो हम नोट करेंगे कंडीशन क्या होनी चाहिए, किस कंडीशन में हम इसको कराते हैं बच्चों। पहली बात तो डार्क होना चाहिए बच्चों, लो टेम्परेचर होना चाहिए, ठीक है। हाई अगर लाइट या हाई टेम्परेचर होगा तो Electrophilic substitution reaction ना होकर के बच्चों फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होने लगेगी, इसे डार्क। और इसमें बच्चों कोई भी लुईस एसिड का प्रयोग करते हैं, लुईस एसिड का प्रयोग करते हैं। लुईस एसिड का मतलब जैसे बच्चों A L C L three का प्रयोग करेंगे या आयरन और क्लोरीन का प्रयोग करेंगे या F E C L three का प्रयोग करेंगे, ये बच्चों लुईस एसिड है। सभी बच्चों को पता है कि लुईस एसिड ऐसे रिएजेंट होते हैं बच्चों जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होते हैं, अर्थात इसमें इलेक्ट्रॉनों की क्या होती है बच्चों, कमी होती है। ठीक है, जैसे अगर आप देखें बच्चों A L C L three में तो एल्युमिनियम थर्ड ग्रुप का है, सभी बच्चों को पता है ये तीन बॉन्ड बनाता है चूँकि इसकी वैलेंसी तीन होती है। अब आप खुद सोचो बच्चों, जब ये तीन क्लोरीन के साथ बनाया हुआ है तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट पर अभी भी सिक्स इलेक्ट्रॉन हैं बच्चों, और ये अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को क्या कर सकता है बच्चों, एक्सेप्ट कर सकता है, और लोन पेयर इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ही बच्चों लुईस एसिड कहलाते हैं। अब यहाँ पर किसी लुईस एसिड की आवश्यकता होगी, तो यहाँ पर बच्चों देखो जब इलेक्ट्रोफाइल है बच्चों, ये इलेक्ट्रोफाइल जो इलेक् क्लोरोनियम आयन है ये आर्थो और पैरा पर अटैक करके दो डिजायर प्रोडक्ट बनाता है, आर्थो और पैरा डायरेक्टिंग। इसे कहेंगे बच्चों आर्थो क्लोरो क्लोरोबेंजीन और इसे कहेंगे पैरा क्लोरो क्लोरोबेंजीन। ठीक है, तो ये कैसे हुआ अब इसको हम देखते हैं बच्चों, इसकी मैकेनिज्म पर आते हैं। तो फटाफट इसको स्क्रीनशॉट में डालो बच्चों, इसके बाद हम आते हैं, ले लीजिए। चलिए चलो बच्चों, अब हम इसके मैकेनिज्म पर आते हैं कि आखिर इसके लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए बच्चों। तो कंडीशन आपने देखा डार्क होनी चाहिए, लो टेम्परेचर होना चाहिए, लुईस एसिड की जरूरत पड़ती है बच्चों। तो ये कैसे होता है जरा देखिए, इसकी मैकेनिज्म पर हम आते हैं बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी मैकेनिज्म। बहुत ही सिंपल मैकेनिज्म है बच्चों, और ये मैकेनिज्म सभी में लागू होगी बच्चों, चाहे फिनॉल होगा चाहे कुछ भी होगा। ठीक है, हर समय क्लोरिनेशन का एक ही मैकेनिज्म होगा बच्चों। ठीक है, तो इलेक्ट्रोफिलिक की अगर मैकेनिज्म को हमने पहले ही बता दिए हैं किस प्रकार से होता है बच्चों। ठीक है, तो इस तरह से आप देखिए तो होता क्या है कि यहाँ पर बच्चों सबसे पहले हम क्लोरोबेंजीन में, तो क्लोरोबेंजीन हम का एग्जाम्पल ले रहे हैं बच्चों, सबसे पहले आती है क्लोरीन। अब ये क्लोरीन क्लोरीन के बीच में सभी बच्चों को पता है सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बना है, और इसमें कोई भी आपने इलेक्ट जो लुईस एसिड लिया है बच्चों, मान लेते हैं कोई बच्चा लुई एल्युमिनियम क्लोराइड लिया है, अब इसको है इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत। अब यहाँ पर होता क्या है बच्चों, मान लीजिए इस पर हेट्रोलाइसिस कराएगा तो इस पर इलेक्ट्रॉन इस पर आएगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके साथ ज़्यादा होगी बच्चों, ये इसके साथ कंबाइन कर लेता है और बनाता है बच्चों A L C L four minus, चूँकि न्यूट्रल था एक माइनस आ गया तो A L C L four minus बना, और यहाँ पर बच्चों ई सी एल प्लस को जनरेट करता है, और यही सभी बच्चे जानते हैं इलेक्ट्रोफाइल है, और ये अटैकिंग रिएजेंट होगा बच्चों, अटैकिंग रिएजेंट होगा, अटैकिंग रीएजेंट होगा, अर्थात अब बेंजीन रिंग पर बच्चों अटैक करता है। सवाल ये उठता है कि कैसे, तो होता यूँ है बच्चों, मान लेते हैं हमने क्लोरोबेंजीन लिया, ठीक है, अब ये क्लोरोबेंजीन है सभी बच्चों को पता है, और यहाँ पर आर्थो और पैरा ही एक्टिव होता है। ऐसा मैंने क्यों बोला, चूँकि हमने रिजोनेंस कंडीशन बताया था बच्चों पिछले जो आपका वीडियो था। अब इसमें जो क्लोरोनियम आयन है बच्चों, जो कि एक प्रकार का इलेक्ट्रोफाइल है, इस पर अटैक करेगा तो यहाँ की हाइड्रोजन को हटा सकता है, यहाँ की भी हाइड्रोजन को हटा सकता है। तो सोचिए ज़रा, जब यहाँ पर बच्चों इस पर अटैक किया मान लीजिए, ठीक है, तो होता यूँ है कि यहाँ पर इस पर लगने वाला है बच्चों, अब यह हाइड्रोजन है तो इलेक्ट्रॉन जो है इस पर आता है। सोचिए जब इलेक्ट्रॉन इस पर आए तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस पर अधिक होगी बच्चों, तो होगा क्या, जरा चेक करना। यहाँ पर ये बना, अब यहाँ पर हो गया बच्चों नेगेटिव चार्ज, हाँ, और यहाँ पर सी एल और यहाँ बॉन्ड एजिट है। अब यहीं पर जो है आपका ये लगेगा बच्चों क्या, क्लोरोनियम आयन। यहाँ पर सभी बच्चे देख रहे हैं हाइड्रोजन पहले से ही था। अब इसकी जो है बच्चों, इसकी जो बना हुआ है इसकी एरोमेसिटी वैनिश हो गई है, समाप्त हो चुकी। क्यों? क्योंकि इसमें बच्चों four pi plus two electron देखिए तो केवल चार ही हैं बच्चों, दो और दो चार। तो एरोमेसिटी में दो हो सकते हैं बच्चों, छः हो सकते हैं, दस हो सकते हैं, लेकिन चार एरोमेटिक कंपाउंड को नहीं दिखाता। इसलिए करे क्या बच्चों, ये होगा क्या, ये इलेक्ट्रॉन अब, अब ये बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा, जो इसका लोन इलेक्ट्रॉन है बच्चों यहाँ पर बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा, तो ये बॉन्ड बन के आपका तैयार हो गया और इस प्रकार से यहाँ पर फिर बॉन्ड हो गया बच्चों, और इस प्रकार से क्लोरीन यहाँ पर लग गया और H प्लस को बाहर कर दिया। यही क्रम बच्चों यहाँ पर भी हो सकता है, ठीक है, यही क्रम यहाँ पर भी हो सकता है। तो ये पैरा पर भी लग सकता है बच्चों, मतलब यहाँ पर पैरा पोजीशन पर भी लग सकता है बच्चों, यहाँ मतलब पैरा पोजीशन की हाइड्रोजन को भी हटा सकता है, जैसे यहाँ पर हटाया बिल्कुल सेम जैसे बच्चों, तो यहाँ पर क्लोरीन बना। ये आर्थो पोजीशन पर है और ये पैरासिमेट्रिकल होने के कारण बच्चों यही आपका मेजर प्रोडक्ट होगा। और होता क्या है, अब पिक्चर में आती है बच्चों A L C L four minus. अब यहाँ इस एच प्लस अर्थात प्रोटॉन को है बच्चों इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत। अब ये करता क्या है, एक क्लोरो क्लोराइड आयन को इसको देता है, एच सी एल बदल जाता है और फिर बदल जाता है बच्चों A L C L three में। ये फिर प्रोडक्ट बन गया बच्चों, हमने यहीं शुरू किया ही। इसका मतलब क्या निकला, ये कैटलिस्ट की तरह व्यवहार करता है बच्चों, क्योंकि कैटलिस्ट ऐसे केमिकल होते हैं जो केमिकल रिएक्शन के अंतर्गत बच्चों अनचेंज होते हैं। तो यहाँ पर बच्चे लोग देखें तो कोई भी है ये मेजर प्रोडक्ट बनता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बच्चों पहली बात तो सिमेट्री है, ये सिमेट्रिकल है, और दूसरी बात ये इसमें लेस स्टेरिक इफेक्ट है बच्चों, स्टेरिक इफेक्ट है। स्टेरिक इफेक्ट का मतलब बच्चों क्राउडनेस, और ये माइनर प्रोडक्ट के रूप में बनेगा बच्चों। तो इस प्रकार से बच्चे लोग देखें क्लोरोबेंजीन में जब भी क्लोरिनेशन कराया जाता है बच्चों, किससे कराया जाएगा, ये क्लोरीन रहेगी बच्चों और A L C L three रहेगी, कोई भी लुईस एसिड ले सकते हो। और इस प्रेजेंस में जब हम डार्क में कराते हैं बच्चों और लो टेम्परेचर पर, तो हमारा दो डिजायर प्रोडक्ट बनते हैं, एक होता है बच्चों आर्थोक्लोरोक्लोरोबेंजीन और एक पैराक्लोरोक्लोरोबेंजीन। इसमें सिमेट्री और लेस स्टेरिक होने के कारण ये मेजर प्रोडक्ट बनता है बच्चों, ठीक है। तो ये तो रहा बच्चों आपका क्लोरिनेशन इन क्लोरोबेंजीन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा बच्चों तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, नहीं अच्छा लगा बच्चों कोई बात नहीं। Thank you very much.